Hello and welcome back to my channel that is UPSC Affairs with M_Rabha. यहाँ पे बोला है भारत अभी एक साल पहले की तुलना में 33 टाइम्स ज़्यादा Russian Oil खरीद रहा है। ये है वर्ल्ड मैप और यहाँ पे मैं जूम करता हूँ तो यहाँ पे है इंडिया। तो इंडिया के हम थोड़ा सा वेस्ट साइड में देखेंगे। वेस्ट साइड पे यहाँ पे है सऊदी अरेबिया और साथ ही साथ यहाँ पे है इराक। और इराक के साइड में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे मिलता है रशिया। तो यहाँ पे जो रशिया जो है इन दोनों देशों को यानी कि सऊदी अरेबिया और इराक को, इन दोनों को पीछे छोड़ दिया है और ये बन गया है भारत के लिए तेल का सबसे बड़ा सोर्स। भारत ने पिछले महीने रिकॉर्ड अमाउंट में रशियन तेल खरीदा। देश ने एक साल पहले की तुलना में 33 टाइम्स ज़्यादा इंपोर्ट किया। वोर्टेक्सा लिमिटेड के डेटा के अनुसार दुनिया के तीसरे सबसे बड़े क्रूड ऑयल के इंपोर्टर्स ने दिसंबर में रशिया से एवरेज 1.2 मिलियन बैरल पर डे की खरीदारी की। ये नंबर की तुलना में 29% ज़्यादा है पिछले साल के मुकाबले। यूक्रेन पर हमले के बाद से इंडियन रिफाइनर्स सस्ते Russian Oil की खरीदारी कर रहे हैं। यूक्रेन पर हमले के बाद से जिसके कारण बहुत से बायर्स दूर हो गए, लेकिन इंडियन रिफाइनर्स सस्ते Russian Oil की खरीदारी कर रहे हैं। दिसंबर में Russian Oil की खरीदारी में शार्प इंक्रीज देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ जी सेवन और यूरोपियन यूनियन ने एडिशनल सैंक्शन रशिया पर लगा दिया है, जिसके कारण तेल पे रशिया और ज़्यादा डिस्काउंट लगाएगा, जिसमें 60 डॉलर पर बैरल प्राइस कैप भी शामिल है। वोर्टेक्सा के lead Asia analyst Serena Huang ने कहा, रशिया ने इंडियन रिफाइनरीज को अट्रैक्टिव डिस्काउंट पर अपने क्रूड ऑयल की पेशकश की है, जिसने रशियन क्रूड ऑयल के सबसे बड़े इंपोर्टर्स के रूप में चाइना को पीछे छोड़ दिया है। उन्होंने कहा कि यूराल के अलावा भारत ने हाल ही के कुछ महीनों में सबसे बड़े इंपोर्टर्स के रूप में चाइना को पीछे छोड़ दिया है। उन्होंने कहा कि यूराल के अलावा भारत ने हाल ही के महीनों में अर्को, सखलीन और वरंदे जैसे दूसरे रशियन ग्रेड के इंपोर्ट्स को बढ़ा दिया है। भारत अपनी 85% से ज़्यादा तेल की मांग वाया इंपोर्ट से पूरा करता है, जो इसे प्राइस वॉलेटिलिटी के प्रति हाई वल्नरेबल बना देता है। स्टेट ओन्ड रिफाइनर्स को डीजल और गैसोलीन के पंप में प्राइसेस को गवर्नमेंट द्वारा मई से बढ़ाने को मना किया है और तेजी से सस्ते रशियन इंपोर्ट का समर्थन किया है। तो ये था एक्सप्लेनेशन। अभी तक के लिए इतना ही। Thank you so much for watching my videos. जय हिंद, जय भारत।